Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं टेरा सॉफ्टवेयर के बारे में, जो कि हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपको इंडेक्स एनालिसिस चाहिए, हमारा Telegram chennal ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करते हैं तो स्टॉक ने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है और ये मेरी भी वॉच लिस्ट में था जब ये यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था। लेकिन सेम चीज़ अगर आप देखोगे तो काफ़ी रिस्क है। अगर आप बाइंग करते हो किसी भी एक लेवल पर, जैसे अगर आप ब्रेकआउट के बाद भी बाइंग करते हो तो ट्वेंटी परसेंट के साथ ब्रेकआउट दिया डायरेक्टली, और जो मोमेंटम करता हुआ आ रहा है वो थर्टी परसेंट के आसपास है। तो अगर आप ब्रेकआउट पर नहीं ले पाए हो देन स्टॉप लॉस नहीं है आपके पास। अगर आपने ब्रेकआउट पर लिया है फिर भी आपको एक लॉजिकल स्टॉप लॉस मिल जाता है, तो आप फिर भी कंटिन्यू कर सकते हो। करंट लेवल पर क्या करना चाहिए अगर हम देखें, वीकली चार्ट ओपन करते हैं, ठीक है, ये तो काफ़ी टाइम से साइडवेज है। फिलहाल ये वाला हाई ब्रेकआउट करके निकला है और बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जिन्होंने अभी रिसेंट टाइम में अगर आप देखोगे ना तो अपने जो लिस्टिंग प्राइस तो उसको क्रॉस किया है, बट मोस्टली जो स्टॉक्स है ना वो उसके बाद बहुत ज़्यादा मोमेंटम नहीं दे पाए हैं। सेम कंडीशन इसके साथ भी अगर आप देखोगे अभी चालीस परसेंट के आसपास कैंडल बनाया क्योंकि सर्किट में चल रहा है, ठीक है। लेकिन सर्किट में मतलब डेली आपको मोमेंटम बाइंग मिल जाएगा, इसमें आप बाइंग कर सकते हो। बट अगर आप यहाँ पर बाइंग कर रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस कहाँ पर है, ये सबसे बड़ा पॉइंट है। अगर आप शॉर्ट टर्म बाइंग कर रहे हो यहाँ पे तो आपका स्टॉप लॉस कहाँ पर है? आपके पास स्टॉप लॉस तो है नहीं इसमें, कहाँ लगाओगे, क्योंकि पाँच पाँच परसेंट से ऊपर मूव कर रहा है, वैसे ही नीचे मूव कर सकता है डाउन साइड पर। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो फ्रेश बाइंग तो नहीं बनेगा। अगर हम फ्रेश बाइंग करते हैं तो फ्रेश बाइंग तो यहाँ पर नहीं बनेगा शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। मिड टर्म लॉन्ग टर्म आप फिर भी मे बी प्लान कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके रिस्क के ऊपर डिपेंड करता है। बट शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग तो ट्रेड ही नहीं बन रहा है यहाँ पे, ठीक है। बाकी अगर बाइंग किया हुआ है ऑलरेडी तो कंटिन्यू कर सकते हैं, पोजीशन को मैनेज करके इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। बाकी इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं अभी के टाइम में, ठीक है। हर दिन पाँच परसेंट ऊपर जा रहा है तो बहुत ईजी है बोलने के लिए कि नहीं नहीं स्टॉक तो अच्छा है, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, ये है वो है। बट फिर अभी तक क्या हो रहा था, छः सात साल में अभी तक क्या हो रहा था, तो वो चीज़ भी है, ठीक है। तो अचानक ऐसा नहीं होता है कि रातों रात कुछ बदल गया, ठीक है। कुछ न्यूज़ आया होगा, कुछ ना कुछ हुआ होगा, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो रातों रात कुछ नहीं बदलता है, ठीक है। तो ये जनरली मोमेंटम जो होता है ट्रैप मोमेंटम बनते हैं। तो अगर आपने पहले से बाय किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हो, क्वांटिटीज़ को मैनेज कर सकते हो, वहाँ पर अच्छा प्रॉफिट होगा, कंटिन्यू कर सकते हो इसको। हो सकता है यहाँ से दो सौ चला जाए, ढाई सौ चला जाए, किसी भी लेवल पर जा सकता है। बट सेम टाइम अगर सेलिंग में आना स्टार्ट होगा तो वैसे ही सेलिंग में आएगा, ठीक है, जो कि पहले भी मोमेंटम दिखा चुका है आपको। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे सेम जितना बाइंग दिया था उतना सेलिंग आ गया था, यहाँ पर भी सेम कंडीशन था, इसके पहले भी सेम कंडीशन है, यहाँ पर भी सेम है, ठीक है। टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी में तो सभी स्टॉक्स फॉल किए थे, तो ये मोमेंटम की तो ठीक है। बाकी अभी तक का सेम इसका कंडीशन रहा है। तो अभी भी जितना मोमेंटम दे रहा है, आने वाले टाइम में थर्टी थर्टी फाइव परसेंट का करेक्शन मिनिमम और फिफ्टी परसेंट का करेक्शन मैक्सिमम आपको देखने के मिल जाएगा अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करते हैं, ठीक है। तो फ्रेश बाइंग इसमें नहीं बनेगा अगर आप शॉर्ट टर्म प्लान कर रहे हो, क्योंकि इसमें रिस्क नहीं होगा आपके पास, स्टॉप लॉस नहीं है लगाने के लिए, वो सबसे मेन पॉइंट है। अगर स्टॉप लॉस आपको मिल जाता है देन आप एंट्री करने के लिए प्लान कर सकते हो। तो बाकी अभी के लिए कंटिन्यू कर लो अगर बाइंग किया हुआ है। फ्रेश बाइंग का प्लान कर रहे हो तो मैं बोलूंगा कि अवॉइड करके चलो अगर आप शॉर्ट टर्म प्लान कर रहे हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.